हेलो मेरे बच्चों, हम वापस आ गए 3.5 के पार्ट नंबर टू में, राइट। अब इस पार्ट नंबर टू में हम Question 2 से कंटिन्यू करेंगे। चलिए Question 2 को पढ़ते हैं बिना किसी देर करे। Question 2 में बेसिकली आपको दो इक्वेशंस दी गई हैं, एक कंडीशन दी गई है आपको कि भाई ये दोनों सॉल्यूशंस बहुत सारे हैं, इनके इनफाइनाइट सॉल्यूशंस हैं, आपको पता करने को नहीं दिया गया है, आपको कंडीशन दे दी कि बेटा ये इनफाइनाइट सॉल्यूशन वाली कंडीशन है। Find the value of A and B. अब ए और बी की वैल्यू निकालो, ये हमारा क्वेश्चन है। अच्छा एक बात बताओ बच्चों, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस वाली कंडीशन कौन सी होती है? इंटरसेक्टिंग। इंटरसेक्टिंग में तो एक ही सॉल्यूशन होता है। अच्छा पैरेलल होती क्या? नहीं, पैरेलल में तो एक भी सॉल्यूशन नहीं होता। तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन वाली कंडीशन जो होती है बच्चों, इट इज कोइंसिडेंट। कौन सी होती है? कोइंसिडेंट, राइट। तो हमें बच्चों ये दी हुई है कोइंसिडेंट वाली कंडीशन, कोइंसिडेंट वाली कंडीशन, हिंदी में लिख दूं, वाली कंडीशन है ना, ये हमें दी गई है कोइंसिडेंस वाली कंडीशन। अच्छा कोइंसिडेंस वाली कंडीशन में बच्चों रेशियोज का रिलेशनशिप क्या होता है? अब ये चीज तो भाई आपको रटनी पड़ेगी, लर्न करनी पड़ेगी, है ना यार। अभी भी याद नहीं हुई तो यार फिर तो दिक्कत वाली बात है बच्चों। ये होती है A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two. ये कंडीशन होती है बच्चों कोइंसिडेंट की, बहुत सारे सॉल्यूशंस की। चलो वैल्यू पुट करते हैं, ठीक है। अच्छा वैल्यू मैं यहां निकाल के दिखा देता हूं आपको। देखो जो इक्वेशन थी अपनी वो थी two x plus three y is equal to seven. एक काम करो सेवन को यहां बुलाओ बच्चों, लो भाई माइनस सेवन हो गई इज इक्वल टू जीरो। अब जल्दी से मुझे ए वन बताओ, तो ए वन आप बोलोगे सर ए वन तो दो है, टू है, बी वन क्या है, बी वन तो थ्री है, सी वन क्या है, सी वन तो माइनस सेवन है बच्चों, है ना, माइनस सेवन है। तो अब हम चलते हैं दूसरी इक्वेशन पे। दूसरी इक्वेशन है बच्चों, देखना गौर से, a minus b bracket close x plus a plus b bracket close y, और बच्चों जितना भी माल पानी आर एच एस में सबको यहां बुलाओ, है ना, इक्वल टू जीरो सही लगता है देखने में, बुलाते हैं सबको। Minus three a minus b और प्लस टू हो जाएगा, है ना, इज इक्वल टू जीरो बच्चों, है ना, ये हो गया।
Is equal to zero. अब बच्चों इज इक्वल टू ये इधर आया पॉजिटिव से नेगेटिव हो गया, ये भी नेगेटिव हो गया और ये इधर आके पॉजिटिव हो गया, राइट। अब हम A two, B two, C two निकाल लेते हैं। बच्चों ए टू क्या है? आप कहोगे सर ए टू तो ए माइनस बी है, एक्स के साथ जो होता है ना वो होता है ए टू, तो ये हो गया ए माइनस बी। बच्चों बी टू क्या है? बी टू देखकर बताओ, तो आप कहोगे सर बी टू तो ए प्लस बी है, वाई के साथ होने वाला ए प्लस बी है, तो ए प्लस बी हो गया भैया अपना बी टू। बच्चों बाकी जितना भी पोर्शन दिख रहा है ना, जितना भी बाकी जो रह गया ये पूरा पूरा सी टू हो जाएगा बच्चों। सी टू क्या हो गया? सी टू हो गया minus three A minus B plus two. I hope समझ में आ रहा होगा, है ना यार, इतने में भी समझ में नहीं आ रहा है तो फिर तो दिक्कत वाली बात है बच्चों। अब हम चलते हैं वैल्यूज पुट करने पर, ठीक है। चलो इधर आ जाते हैं बच्चों। A one upon A two, A one क्या है टू और ए टू क्या है ए माइनस बी। चलो बच्चों यहां लिखते हैं two upon A minus B is equal to B one upon B two. B one है थ्री और बी टू है अपना, कहां चला गया, ए प्लस बी है ना। चलो three upon A plus B बच्चों, है ना। और थर्ड जो है C one upon C two, C one क्या है अपना माइनस सेवन, चलो भैया माइनस सेवन लिख लिया जाए, अपॉन ये है अपना माइनस थ्री है, सी टू बच्चों माइनस थ्री है, minus B plus two, minus three A minus B plus two. अब अपन सॉल्व कैसे करेंगे ये देखो बच्चों, है ना। सॉल्व करना भी एक अपने आप में कला है बच्चों। यहाँ देखो होता क्या है, आप पहले इन दोनों को कैलकुलेट करो बच्चों, ठीक है, इन दोनों को लेते हैं, फिर हम इन दोनों को कैलकुलेट करेंगे। चलो इन दोनों को लिया जाए बच्चों, ठीक है। देखो two upon A minus B is equal to three upon A plus B, cross multiply करो बच्चों। अब आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो क्या मिलेगा, two into A plus B is equal to three into A minus B, है ना। इतना तो क्लियर आ रहा होगा समझ में। कैलकुलेट करते हैं बच्चों, टू इंटू ए तो आप कहोगे सर ये तो टू ए है, plus two into B two B है, is equal to three into A three A है, माइनस थ्री बी है, ठीक है। अब क्या किया जाए बच्चों, सबको इधर ले आओ, है ना, इक्वल टू अपन जीरो कर देते। चलो इनको यहां ले आते हैं बच्चों। जैसे ही टू ए के पास थ्री ए आएगा बच्चों, माइनस का थ्री ए हो जाएगा, है ना, two A minus three A. क्या बचा बच्चों, देखो जैसे मैं लिख रहा हूं two A minus three A plus का टू बी और ये माइनस का थ्री बी इधर आएगा तो बच्चों प्लस का थ्री बी हो जाएगा। देखो ये टू बी लिखा अपन ने और प्लस का थ्री बी लिखा, इज इक्वल टू बच्चों जीरो बचा अपने पास, ठीक है, हमारे पास इज इक्वल टू जीरो बचा। अब बच्चों इक्वेशन बना लेते हैं यहां से, तो इक्वेशन बनेगी two A minus three A. बच्चों यहाँ इक्वेशन जो बनी, मैं यहाँ एरो लगा दे रहा हूं, यहां बना देता हूं, two A minus three A हमारी इक्वेशन बनी माइनस का ए, और टू बी और थ्री बी बनी बच्चों प्लस का five B is equal to zero, और बच्चों ये हमारी बन गई पहली इक्वेशन, एक्चुअली इक्वेशन से सॉल्व होगा ये, पहली इक्वेशन बन गई है ना, दिस इज फर्स्ट इक्वेशन। ठीक है बच्चों, अब अपन चलते हैं, देखो अपन ने इन दोनों को इक्वल करा लिया, अब इन दोनों को इक्वल कराया जाए। ठीक है, चलो देखो यहां देखते हैं बच्चों, अब अपन चलते हैं three upon A plus B is equal to minus seven upon minus three A minus B plus two. Cross multiply के अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं है बच्चों, कराते हैं क्रॉस मल्टीप्लाई। थ्री इंटू दिस, तो बच्चों ये हो जाएगा माइनस का नाइन ए माइनस का थ्री बी प्लस का सिक्स, और माइनस सेवन का मल्टीप्लाई इससे होगा तो minus seven A minus seven B. चलो भाई इन सबको यहां बुलाते हैं, सिक्स को वहां पहुंचाते हैं ना, सिक्स एक नॉर्मल नंबर है, यहां तो कोई नॉर्मल नंबर था ही नहीं। चलो माइनस नाइन ए के पास जब बच्चों सेवन ए चल के आएगा तो ये प्लस का हो जाएगा, है ना बच्चों। माइनस थ्री बी के पास, माइनस थ्री बी के पास जब ये सेवन बी चल के आएगा ना तो प्लस का सेवन बी हो जाएगा। और सिक्स को भगाओ बच्चों यहां से, या तो आप वहां पर भेज दो या फिर प्लस सिक्स, चलो अच्छा प्लस सिक्स ही लिखा रहने देते हैं। ठीक है, चलो ये हो जाएगा बच्चों अपन को माइनस का टू ए मिल गया, और ये हो जाएगा बच्चों अपने पास प्लस का four B is equal to minus six, right. चलो कॉमन लेते हैं बच्चों, अब देखना गौर से बच्चों, कॉमन लेते हैं अपन, आ, अपन एक काम करते हैं, माइनस का टू कॉमन ले लेते हैं। ठीक है, A minus two B is equal to minus six, तो ये बचा A minus two B is equal to minus six upon minus two, ये मल्टीप्लाई में है ना, इधर आके अपॉन हो जाएगा, ये कट गया बच्चों, थ्री आया। लो भाई दूसरी इक्वेशन आ गई A minus two B is equal to three बच्चों, लो ये आ गई बच्चों दूसरी इक्वेशन, है ना। अब ये इक्वेशन सॉल्व कैसे होंगी बच्चों, इन इक्वेशन को अब आपको सॉल्व करना है। चलो अच्छा मैं बताऊं, मैं इतना कंडीशन ये इरेज कर रहा हूं बच्चों, आपको सॉल्व करके दिखाता हूं मैं जल्दी से। ठीक है, देखो सपोज मैं ये हटा देता हूं, इतने में सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, चलो अच्छा पूरा ही हटा देता हूं, अब क्या है, <clears throat> स्पेस की थोड़ी कमी पड़ रही है बच्चों, स्लोली एंड स्लोली बढ़ते जाएंगे आगे, बड़ा बोर्ड भी लगवा लेंगे। ठीक है, अब इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करते हैं बच्चों। देखो भाई पहली इक्वेशन आई थी minus A plus five B is equal to zero, है ना, ये आ गई बच्चों। अब इसको रखते हैं बच्चों, A minus two B is equal to three. बच्चों एलिमिनेशन से सॉल्व कर दो, देखो ए से ए कट गया, हमारे पास आया three B is equal to three, B is equal to one, है ना, थ्री अपॉन थ्री वन हो जाएगा बी, है ना बच्चों, बी वन आ गया। ए निकाल लो भाई, किसी में भी रख दो, इसमें रख देते हैं, ठीक है, इक्वेशन वन में रख देते हैं। जब आप इक्वेशन में रखोगे, इस इक्वेशन में ए माइनस टू बी में A minus two B is equal to three, तो बच्चों ए ऐसे ही रहेगा, minus two B into one is equal to three, और बच्चों यहाँ जो a आएगा वो आएगा थ्री प्लस टू यानी फाइव। तो बच्चों a की वैल्यू आ गई फाइव। लो भाई दो आंसर्स आ गए हमारे, दिस इज क्लियर, है ना। बहुत पसीना आ रहा है बच्चों, बहुत गर्मी है और बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है सर मेरा भी। तो बच्चों ये हमारा क्लियर हो गया, ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ए और बी की वैल्यू हमने निकाल ली है। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ रहा है then please like the video, share and comment. चलिए मेरे प्यारे बच्चों, अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू के पार्ट नंबर टू की तरफ, है ना। क्वेश्चन पढ़ना, आपको तो क्वेश्चन पढ़ना ही है डेफिनेटली, बुक खोल के बैठो। अब बच्चों इस क्वेश्चन में हमारे पास दो इक्वेशंस हैं, जैसा कि हर क्वेश्चन में है। कंडीशन जो दी गई है वो है नो सॉल्यूशन। आपको कंडीशन बताई गई है, पूछा नहीं गया आपसे। So this is a condition given to us, no solution. Find the value of k, k पर काम करना है, के निकालना है। यार एक बात बताओ, नो सॉल्यूशन कब होती? जब लाइंस पैरेलल जाती हैं, है ना। तो आपने क्या करना है, आपको पहले तो लिखना है कि यार ये लोग मजाक कर रहे हैं, ये लोग इतना आसान क्वेश्चन दे रहे हैं, ये तो पैरेलल वाली कंडीशन दी गई है, है ना बच्चों, दिस इज पैरेलल वाली कंडीशन। चलो भाई, अब ये पैरेलल कंडीशन है तो पैरेलल कंडीशन में रेशियोज कैसे होते हैं? तो भैया A one upon A two B one upon B two के तो बराबर होता है, इक्वल होता है बच्चों, लेकिन C one upon C two के इक्वल नहीं होता, राइट। चलो चलते हैं, वैल्यूज रखते हैं बच्चों। ए वन क्या है? ए वन है थ्री, तो अपन ने लिख दिया थ्री, ठीक है। अच्छा एक काम करते हैं, पहले आपको इक्वेशंस बनाना सिखा दूं। चलो देखो, three x plus y, three x plus y is equal to one है, यहां बुलाओ भाई, minus one is equal to zero. चलो भाई A one A two, A one हो गया अपना थ्री, बी वन हो गया बच्चों अपना वन, और सी वन हो गया माइनस वन, है ना, माइनस वन है। चलो भैया A two B two C two निकालते हैं बच्चों, है ना। This is equation number one. चलो इक्वेशन नंबर टू से अपन A two B two C two निकालते हैं। सेकेंड इक्वेशन है two k minus one bracket close x plus k minus one bracket close y. और बच्चों जो आर एच एस में जितना भी चीजें हैं, जितनी भी एलिमेंट्स है, माल पानी है, सबको एल एच एस में बुला लो। तो टू के यहां आएगा माइनस का हो जाएगा, है ना, प्लस का वन यहां आएगा माइनस का हो जाएगा, इज इक्वल टू जीरो। जल्दी बताओ बच्चों ए टू क्या है? ए टू है एक्स के साथ वाली चीज, टू के माइनस वन। बच्चों बी टू क्या है? बी टू है वाई के साथ वाली चीज, के माइनस वन। अब बच्चों यहां पर अब अपन को चलना है सी टू पर, और मैंने क्या बताया, सी टू तो भाई ये पूरा पोर्शन होगा, ये हो गया, ये हो गया, तो ये पूरा पोर्शन बचा, this is C two minus two k minus one, ये सी टू हो गया बच्चों अपना, ठीक है। चलो अब अपन वैल्यूज पुट करते हैं, ठीक है। चलो A one upon A two, A one है अपना थ्री और ए टू है टू के माइनस वन, ठीक है भाई, थ्री अपॉन टू के माइनस वन, ठीक है। B one upon B two बच्चों इक्वल टू लगाते हैं, बी वन क्या है, बी वन है अपना वन और बी टू है के माइनस वन, ठीक है, one upon k minus one is not equal to का सिंबल लगाओ भैया, is not equal to C one upon C two, C one है अपना minus one, minus one upon C two है माइनस टू के minus one, minus two के माइनस वन। अब क्या करना है, पेयरिंग में सॉल्व। पहले हम इन दोनों को डील करेंगे बच्चों, let us deal these two things, है ना। चलो इनको डील करते हैं। Three upon two k minus one is equal to one upon k minus one. Solve करो क्रॉस मल्टीप्लाई करके, थ्री इंटू के थ्री के थ्री इंटू वन थ्री, है ना, थ्री का मल्टीप्लाई इन दोनों में हो गया, वन का मल्टीप्लाई इन दोनों में होगा, टू के माइनस वन ही रहेगा। टू के को यहां बुलाओ, थ्री को वहां भेजो, थ्री के के पास टू के जब आएगा तो बच्चों माइनस का हो जाएगा और थ्री उधर जाएगा प्लस का थ्री हो जाएगा, है ना। तो कितना बचा भैया, single k is equal to two. लो भाई के की वैल्यू आ गई। हमारा क्वेश्चन था के की वैल्यू निकालो, तो ये तो आंसर हो गया। अब आप कहोगे सर हमारा आंसर आ तो गया के की वैल्यू। नहीं बच्चों, सेकंड रिलेशन भी हमें सॉल्व करना पड़ेगा। एक रिलेशन तो सॉल्व कर दिया इक्वल टू लगा, तब दूसरा रिलेशन नॉट इक्वल टू वाला है वो भी सॉल्व करना है। चलो उसको भी सॉल्व किया जाए बच्चों। वो है अपन इन दोनों को सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। अब सेकंड और थर्ड वाले पोर्शन को, चलो one upon k minus one is not equal to बच्चों minus one upon minus two k minus one. Cross multiply कराओ, ये इधर जाएगा वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, सेम रहेगा बच्चों, minus two k minus one is not equal to minus one से इन दोनों को मल्टीप्लाई कराना है, तो माइनस वन से के मल्टीप्लाई होगा माइनस का के, माइनस वन से माइनस वन मल्टीप्लाई होगा प्लस का वन हो जाएगा, है ना। चलो भैया ट्रांसपोज कराओ, माइनस टू के के पास माइनस के इधर आएगा प्लस का के बन जाएगा, is not equal to minus one उधर जाएगा तो वन के पास ये इधर आके प्लस वन बन जाएगा। बच्चों ये क्या मिला, ये मिला हमारे पास minus k is not equal to two. अब माइनस है बच्चों, एक बात सुनना, दोनों साइड माइनस का मल्टीप्लाई कर दो। देखो के निकालना है मुझे, माइनस के नहीं निकालना है। तो जब आप माइनस वन का यहां मल्टीप्लाई करोगे, माइनस वन का यहां मल्टीप्लाई करोगे बच्चों, चलो मैं लिख देता हूं नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, multiply by minus one, minus one से मल्टीप्लाई करोगे प्लस का के हो जाएगा, is not equal to minus one से मल्टीप्लाई करोगे माइनस टू हो जाएगा। बच्चों ये हमारा दूसरा आंसर है, ये भी हमारा आंसर ही है बच्चों, कंफ्यूज मत होना। K is equal to two is our first answer, k is not equal to minus two is our second answer. दोनों ही हमारे आंसर्स हैं। आई होप आपको ये पार्ट भी समझ में आया होगा। Let us move on to next question.
चलिए बच्चों, we are on question number three, जो कि बिल्कुल ही नॉर्मल क्वेश्चन है। बस वैसे तो मुझे नहीं कराना चाहिए ये, बट सॉल्यूशन तो देना है ना आपको। बच्चों क्वेश्चन थ्री कह रहा है कि आपको ये दो इक्वेशंस दिए हैं भैया, इनको सॉल्व करो सब्स्टिट्यूशन से और इनको सॉल्व करो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से, दोनों से सॉल्व करना है। चलो पहले अपन क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से कर लेते हैं, सब्स्टिट्यूशन से भी करेंगे, वैसे ऑलरेडी अपन कर चुके हैं सब्स्टिट्यूशन से, 3.2 है आई थिंक, ठीक है। चलो देखते हैं बच्चों, सबसे पहले हेडिंग लिखते हैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, है ना। एक बार फिर देख लो आप, एक अलग क्वेश्चन के ऊपर देख लो, मल्टीप्लिकेशन मेथड से हम इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं बच्चों। चलो आपकी काइंड इंफॉर्मेशन के लिए बता दूं, ये <laughs> वीडियो शूट जो हो रही है ना, रात के साढ़े बारह बजे बना रहा हूं मैं। ओके चलो देखो बच्चों, अपनी जो इक्वेशन वन है वो है eight x plus five y minus nine is equal to zero, है ना। आपको पता है कि माइनस में नाइन ले लो, इक्वल टू जीरो होना अच्छा लगता है, सही लगता है, स्टैंडर्ड फॉर्म होती है। दूसरी क्या है भैया, three x plus two y minus four is equal to zero, है ना। चलो भाई, इससे बच्चों A one B one C one, A one है बच्चों एट, बी वन है बच्चों फाइव, अच्छा ऐसे नहीं लिखते हैं, यहां लिख देते हैं, बी वन है बच्चों फाइव, सी वन है बच्चों माइनस नाइन, है ना। चलो अब बच्चों इससे लिख लेते हैं अपन A two B two C two. A two है बच्चों थ्री, है ना, देखो ए टू है थ्री, बी टू कितना है भाई, बी टू है बच्चों टू, सी टू है बच्चों माइनस फोर। चलो चीजें तो लिख ली अपन ने। अब अपन चलते हैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन की तरफ, और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन क्या है भैया, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन है x upon equal to y upon equal to one upon, है ना। कौन सा नंबर बताया था, तेईस बारह, ट्वेंटी थ्री ट्वेल्व। तो बच्चों यहां लिखेंगे अपन टू, यहां लिखेंगे थ्री, यहां लिखेंगे वन और यहां लिखेंगे टू, है ना। टू थ्री वन टू। मैं बार बार भूल जाता हूं बच्चों, इसको इरेज कर देना, पेंसिल से लिखना, जब भी आप फेयर कॉपी में करो ना तो पेंसिल से लिखना। टू का मतलब सेकंड वेरिएबल जो y है और y के कोएफिशिएंट्स लिखना है, यानी b1 और b2। b1 है फाइव, b2 है टू। चलो फाइव और टू। बच्चों थर्ड मतलब कॉन्स्टेंट्स, माइनस नाइन और माइनस फोर है ना, c की बात हो रही है, माइनस नाइन और माइनस फोर। फर्स्ट मतलब x के कोएफिशिएंट्स यानी वेरिएबल्स, x वेरिएबल के कोएफिशिएंट एट और थ्री, तो यहां लिखते हैं एट और थ्री। और सेकंड का मतलब y, y के वेरिएबल्स है फाइव और टू, फाइव और टू बच्चों। चलो क्रॉस मल्टीप्लाई, क्रॉस मल्टीप्लाई पहले ऐसा ऐसा और ऐसा, ठीक है। चलो भाई x अपॉन फाइव फोर जा माइनस फोर है बच्चों, फाइव फोर जा माइनस फोर, ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी, है ना। चलो नेक्स्ट करते हैं बच्चों, Y upon one upon, रुक जाओ, सांप सीढ़ी बनाना जरूरी होती है, सांप सीढ़ी इज डाइवर्जन फॉर मी बच्चों, ठीक है, गलत मत समझना। चलो y के लिए बच्चों माइनस नाइन इंटू थ्री, तो ये हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी सेवन, एट इंटू टू ये हो जाएगा सिक्सटीन, है ना। अब दूसरा वाला क्रॉस मल्टीप्लाई शुरू करते हैं, ये, ये और ये, है ना। चलो टू इंटू माइनस नाइन भाई माइनस का एटीन, है ना। Four minus four into eight minus eight four ज़ा थर्टी टू, माइनस का थर्टी टू, और बच्चों फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। अब बच्चों इन दोनों, इन दोनों, इन दोनों के बीच में मुझे लिखना है माइनस, तो मैं लिखता हूं माइनस और ये ब्रैकेट, मैं लिखता हूं माइनस और ये ब्रैकेट, और मैं लिखता हूं माइनस। सॉल्व करते हैं बच्चों, ये आएगा x upon minus two is equal to y upon five, I think five आएगा, यस फाइव आएगा, is equal to one upon one बच्चों। ये आ गया बच्चों, इसको इक्वल टू ये x upon minus two is equal to one upon one, x की वैल्यू आ गई बच्चों माइनस टू, है ना। चलो अब इसको इसके इक्वल है ना, पहले इसको थर्ड के इक्वल, फिर सेकंड को थर्ड के equal, y minus five is equal to one upon one. लो भैया y की वैल्यू फाइव आ गई बच्चों। तो ये हमारे x और y हमने निकाल लिए हैं, कैलकुलेट कर लिए with the help of cross multiplication method. अब मैं ये पूरा इरेज करूंगा और अब अपन दोबारा से ये क्वेश्चन करेंगे with the help of another method which is called as substitution method, है ना। मैं आंसर्स लिख दूं अभी, answers by cross multiplication method आए थे x is equal to minus two, y is equal to five, ठीक है। आंसर्स मैच करेंगे बच्चों हमारे उससे भी, ठीक है, दूसरे प्रोसेस से भी आंसर मैच करेंगे। अब बच्चों हमें यही क्वेश्चन जो हमने अभी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से ढूंढा था, ये मैंने इरेज कर दिया, यहां लिखा था, वो ये आंसर आए थे। अब हम करते हैं सेम इक्वेशंस को सब्स्टिट्यूशन मेथड से, और मैंने सब्स्टिट्यूशन भी सिखाया है बच्चों कैसे करते हैं सब्स्टिट्यूशन। आपको एक इक्वेशन से एक वेरिएबल का सब्स्टिट्यूट निकालना पड़ता है, वैल्यू निकालनी पड़ती है और आप दूसरे इक्वेशन में पुट कर देते हो। चलो करते हैं बच्चों, है ना, स्टार्ट करते हैं। यहां से निकाल लेते हैं बच्चों, देखो आप यहां से निकालना शुरू करिए। अच्छा यहां से निकालते हैं, यहां से निकाल के यहां रख देंगे, ठीक है, क्योंकि स्पेस मेरे पास ऐसा रहेगा ना तो वो सॉल्व होने में इजी रहेगा। तो बच्चों थ्री एक्स की वैल्यू अपन के पास आएगी टू वाई उधर और फोर उधर, तो बच्चों ये आएगा फोर माइनस टू वाई, है ना, फोर माइनस का उधर जाके प्लस और ये माइनस का हो जाएगा। बच्चों एक्स की वैल्यू क्या आई, four minus two y upon three. बच्चों ये पोर्शन जो दिख रहा है ना आपको, इसको बोलते हैं सब्सटीट्यूट, सब्सटीट्यूट ऑफ एक्स। ये सब्सटीट्यूट आ गया एक्स का, ठीक है। अब हमें यही वैल्यू बच्चों ये इस इक्वेशन में पुट करनी है, ठीक है। लेट अस मूव ऑन, और हम अब इस इक्वेशन को यहां पुट कर देते हैं, इस इक्वेशन को कह रहा हूं मैं, सॉरी, इस वैल्यू को यहां पुट कर देते हैं। चलो भैया देखो, बहुत आसान है, कोई टफ नहीं है बच्चों। चलो देखो, eight into x, eight into x, x की वैल्यू ये है बच्चों, four minus two y upon three plus five y, ठीक है, plus five y, minus nine को उधर भेज देता हूं मैं, इज इक्वल टू बच्चों नाइन। सॉल्व करते हैं आगे, चलो भाई ठीक है। एट का मल्टीप्लाई बच्चों फोर में भी होगा, एट का मल्टीप्लाई टू वाई में भी होगा, तो एट फोर ज़ा थर्टी टू माइनस एट टू ज़ा सिक्सटीन वाई अपॉन में थ्री चल रहा है, है ना, प्लस का five y is equal to बच्चों नाइन, फाइव वाई के नीचे अपॉन वन लिख दो, एलसीएम लेना पड़ेगा ना, तो एलसीएम बच्चों हमारा थ्री ही आया, ये तो सेम रहेगा thirty two minus sixteen y, है ना, ये चेंज हो जाएगा, ये बच्चों बन जाएगा प्लस का fifteen y is equal to nine. Three को भेजो नाइन की तरफ बेटा, डिवाइड कर रहा उधर जाके मल्टीप्लाई करेगा, तो ये हो जाएगा thirty two minus one y is equal to nine three ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, डिवाइड कर रहा है ना यहाँ, वहां जाके मल्टीप्लाई करेगा। और बच्चों इन दोनों ने हमें कैलकुलेट करके माइनस का वाई दिया। अब बच्चों थर्टी टू यही है, ट्वेंटी सेवन को यहाँ बुलाओ तो ये माइनस का ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, और y को उधर भेज दो तो ये पॉजिटिव y हो जाएगा। बच्चों y की वैल्यू हमें मिल गई, the value of y is thirty two minus twenty seven यानी कि फाइव। देखो मैच कर गई y की वैल्यू फाइव आई। अब बच्चों हम ये वैल्यू जो फाइव आ गई है इसको बच्चों इसमें सब्सटीट्यूट में पुट कर देते हैं। चलो देखो, putting, putting y is equal to five in substitute, ठीक है, सब्सटीट्यूट। चलो भाई सब्सटीट्यूट में पुट कर देते हैं। सब्सटीट्यूट ये है बच्चों, x is equal to four minus two into y की जगह बच्चों मैं फाइव पुट कर रहा हूं, अपॉन में थ्री लिख रहा हूं, है ना। चलो भाई सॉल्व कर देते हैं बच्चों। x की वैल्यू आई फोर माइनस फाइव टू ज़ा ten upon three minus six upon three, भैया कट गया, माइनस टू आया। लो भाई x की वैल्यू मेरे पास आ गई माइनस टू बच्चों, जो कि हमारे आंसर्स बिल्कुल सेम आए। क्रॉस मल्टीप्लाई से ये आंसर आए थे, सब्सटीट्यूशन से ये आंसर आए, सॉल्व कर दिया हमने, मैच कर लिया बच्चों, है ना। चलो दिस इज इट बच्चों, आज के लिए इतना ही काफी है। ये सेकंड पार्ट था थ्री पॉइंट फाइव का। अब थर्ड पार्ट में हम इसके नेक्स्ट क्वेश्चन, जो भी क्वेश्चंस हैं उनके नेक्स्ट के सॉल्यूशंस देखेंगे। आई होप आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। Take care, practice more and more. Don't forget to subscribe our YouTube channel, share it with your friends, like the video, comment it. All the best for your studies. Bye.